Hello friends, welcome to Jani Talks. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Hp Gk के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपके आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होंगे। जो क्वेश्चन हम डिस्कस करने जा रहे हैं इन सभी को हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों Hp Gk से संबंधित ये क्लास हमारी फोर्टीन्थ रहेगी। इससे पहले की तेरह क्लासेस आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बूस्टअप कर सकते हैं। और हमारे चैनल पर Forest gaurd की क्लासेस भी चल रही हैं, थर्टी फोर क्लासेस हो चुकी हैं। अगर आपने नहीं देखी हैं तो आप उन्हें भी देख सकते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों, पहला प्रश्न यहाँ पर जियोग्राफी का है, इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। आपको बताना है Nagarjuna Sagar project in on the river, Nagarjuna Sagar परियोजना कौन सी नदी पर है? दोस्तों नागार्जुन सागर जो परियोजना है वो कृष्णा नदी पर है, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, कृष्णा रिवर पर है नागार्जुन सागर परियोजना। और दोस्तों जो कृष्णा नदी है यह महाबलेश्वर से निकलती है। और दोस्तों जो सतलुज है ये मानसरोवर झील से निकलती है। और कावेरी जो है ये ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से निकलती है। नर्मदा जो है वो अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है। अगला प्रश्न है Himachal Gk से, during which year the fort Kangra was looted by Mahmud of Ghaznavi. किस वर्ष कांगड़ा का किला महमूद गजनी गजनबी द्वारा लूटा गया? तो दोस्तों जो कांगड़ा का किला है वो महमूद गजनबी द्वारा एक हज़ार नौ ईस्वी में लूटा गया था, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। और उसमें दोस्तों कांगड़ा के जो राजा थे वो थे जगदीश चंद। और महमूद गजनबी ने एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में सोमनाथ मंदिर को लूटा था। अगला प्रश्न है, in which year was HP made a union territory. किस वर्ष हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश 1956 में बनाया गया, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों 1951 में हिमाचल प्रदेश को पार्ट सी स्टेट का दर्जा मिला था। अगला प्रश्न है, who was the founder of Sen dynasty in Himachal. Himachal में सेन राजवंश का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों हिमाचल में सेन राजवंश का जो संस्थापक था वो था वीरसेन, जिसने सुकेत रियासत की स्थापना करी हुई थी। इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों जो बाहुसेन है इन्होंने मंडी रियासत की स्थापना करी हुई थी। दोस्तों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए। अगला प्रश्न है, which of following valleys is famous as valley of gods. निम्न में से कौन सी घाटी देवताओं की घाटी के रूप में प्रसिद्ध है? तो दोस्तों जो कुल्लू घाटी है वह देवताओं की घाटी के रूप से रूप में प्रसिद्ध है, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, कुल्लू घाटी। और दोस्तों जो चंबा घाटी है उसको दूध व शहद की घाटी भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, the highest peak of HP lies in which range. Himachal Pradesh की सबसे ऊंची चोटी किस पर्वत श्रेणी में पड़ती है? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश की जो सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी है यानी कि पर्वत चोटी है वो है सिल्ला, और वो पड़ती है जांस्कर रेंज में, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, जांस्कर। और दोस्तों जो काराकोरम रेंज है यह जम्मू कश्मीर राज्य में पड़ती है, लद्दाख में, और इसका जो पुराना नाम था वो था कृष्णा गिरी। अगला प्रश्न है, the climate of Kinnaur district HP comes under the category of.
हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले की जलवायु किस श्रेणी में आती है? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश का जो किन्नौर जिला है, किन्नौर और लाहौल स्पीति की जलवायु है वो सेमी एरिड जोन यानी कि अर्ध शुष्क मंडल श्रेणी में आती है। तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, what is बड़ा सिगड़ी? बड़ा सिगड़ी क्या है? तो दोस्तों जो बड़ा सिगड़ी है वो एक ग्लेशियर है यानी कि हिमनद है। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। बड़ा सिगड़ी जो है ये ग्लेशियर है, यह लाहौल स्पीति ज़िले में है। और दोस्तों ये हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशियर है। इसकी जो लंबाई है वो 25 किलोमीटर है और इसकी जो चौड़ाई है वो 3 किलोमीटर है। अगला प्रश्न है, which of the following lakes is a group of seven lakes? Himachal Pradesh में कौन सी झील सात झीलों का समूह है? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश की जो लामा झील है, लामा डल झील, वो सात झीलों का समूह है। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा और ये है चंबा जिले में है। और दोस्तों जो चंद्रताल झील है इसको जो चीनी यात्री थे ह्वेनसांग, उन्होंने लोहित सरोवर कहा है और ये है लाहौल स्पीति ज़िले में है, रिवालसर मंडी में, और सूरजताल भी लाहौल स्पीति ज़िले में है। अगला प्रश्न है, Gumma and Darang are famous for. Gumma और दरंग किसके लिए प्रसिद्ध हैं? तो दोस्तों जो गुम्मा और दरंग है वह रॉक साल्ट है यानी कि चट्टानी नमक के लिए प्रसिद्ध हैं। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा और ये है मंडी ज़िले में है। अगला प्रश्न है, the state bird of HP is. Himachal Pradesh का राज्य पक्षी है। तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश का जो राज राजकीय पक्षी है वो है पश्चिमी ट्रैगोपन। इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, जिसे जुजुराना भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, which of the following district of HP has maximum area under apple. Himachal Pradesh के किस जिले में सेब की सबसे अधिक फसल होती है? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश के शिमला जिले में सबसे अधिक यानी कि सेब की फसल होती है। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों हिमाचल प्रदेश को भारत का सेब राज्य भी कहा जाता है। अगला जो प्रश्न है, Chamera dam power station is located in which district of HP. Himachal Pradesh के किस जिले में चमेरा बांध शक्ति परियोजना अवस्थित है? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में चमेरा बांध परियोजना है। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा और ये है रावी नदी के ऊपर है। अगला प्रश्न है, H R T C was established in. H R T C की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों एच आर टी सी की जो स्थापना है वो 1974 में हुई थी। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, हिमाचल रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन। अगला प्रश्न है, which of the following tourist place is not situated in Kinnaur. निम्न में से कौन सा पर्यटन स्थल किन्नौर में नहीं है? तो दोस्तों सांगला, कोठी और कल्पा जो है ये किन्नौर में स्थित पर्यटन स्थल है, लेकिन त्रिलोकपुर नहीं है। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, the folk dance of Shan and Sabu are devoted to. Shan and Sabu लोक नृत्य समर्पित हैं। तो दोस्तों शान और सांबू जो लोक नृत्य हैं ये भगवान बुद्ध को समर्पित हैं। तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, लॉर्ड बुद्धा। और दोस्तों ये जो सांड और शाम्बू हैं जो नृत्य हैं ये है लाहौल स्पीति ज़िले में मनाए जाते हैं भगवान बुद्ध की याद में। अगला जो प्रश्न है, Which of the following festival is popularly known as festival of pictures? निम्न में से कौन सा त्यौहार चित्रों का उत्सव के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों जो चैत्रोल उत्सव है इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, चित्रों के उत्सव के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों ये जो चैत्रोल उत्सव है यह सिरमौर जिले में मनाया जाता है और चंबा में इसी उत्सव को ढोलरू के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, who was the first chief commissioner of HP? Himachal Pradesh के प्रथम मुख्य आयुक्त कौन थे? तो हिमाचल प्रदेश के प्रथम जो मुख्य आयुक्त थे वो थे एन सी मेहता। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, एन सी मेहता। और दोस्तों हिमाचल प्रदेश जो था वो चीफ कमिश्नर आयुक्त यानी कि मुख्य जो आयुक्त प्रांत जो था वो 1948 में बना था और 1951 में वो पार्ट सी का स्टेट मतलब यानी कि पार्ट सी का राज्य का दर्जा उसे मिल गया था। अगला प्रश्न है, which of the following district of HP has lowest literacy rate? Himachal Pradesh के किस जिले की साक्षरता दर जो है वो सबसे कम है? तो दोस्तों चंबा जिले की साक्षरता दर जो है वो सबसे कम है हिमाचल प्रदेश में, तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। और जो सबसे अधिक साक्षरता दर है वो है हमीरपुर जिले की। अगला जो प्रश्न है, the most populous district of HP is? Himachal Pradesh का सबसे अधिक जनसंख्या यानी कि आबादी वाला जिला कौन सा है? तो दोस्तों सबसे अधिक आबादी वाला जो जिला है वो है कांगड़ा जिला, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। और सबसे कम जो जनसंख्या है दोस्तों वो है लाहौल स्पीति जिले की, और जनसंख्या घनत्व के हिसाब से हमीरपुर सबसे आगे है। अगला प्रश्न है, the national institute of technology in HP is situated? तो दोस्तों जो हिमाचल प्रदेश का राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान है वो हमीरपुर में स्थित है, एनआईटी, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching, God bless you all.